अस्सलामू वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज आप सभी के लिए हमारे प्यारे आका सर्वरे काइनात हजरत मुहम्मद मुस्तफा सलललाहु ताला अलेही वसल्लम के हवाले से एक ऐसा वाक्या लेकर आया हूँ, जिसको सुनने के बाद यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा उससे पहले अगर आप भी उम्मते मुहम्मदी होने पर फक्र करते हैं, तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें, और कमेंट में या रसूल अल्लाह जरूर लिखें, ताकि हमें भी मालूम चल सके कि कितने आशिकाने रसूल इस वीडियो को देख रहे हैं मेरे प्यारे मुसल्मान भाईयो, हमारे प्यारे आका अपनी उम्मत से कितनी मुहबबत फरमाते हैं, इस चीज का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि हमारे प्यारे नभी हजरत मुहम्मद मुस्तफा सलललाह ताला अलेही वसल्लम तब तक राजी नहीं होंगे, अब तक एक एक इमान वाला जन्नत में ना चला जाए, मेरे प्यारे दोस्तों, रिवायत में आता है, एक मर्तबा नभी करीम, हजरत मुहम्मद मुस्तफा सलललाह ताला अलेही वसल्लम कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे, तभी आपके सामने दो ऐसी सूरह आई, जिनको प पातें कुराने मजीद के अंदर कही गई है, अजाब के हवाले से, जिसको सुनकर यकीनां रूह कांप जाती है, लेकिन अफसोस का मुकाम है, हम कुराने पाक को पढ़ते ही नहीं है, जब तक हम कुराने पाक को पढ़ेंगे नहीं, तो हमें मालूम कैसे चलेगा कि कुराने पाक में क्या क्या लिखा है। दुनिया वाले कुरान पाक को पढ़कर हिदायत पा रहे हैं। और हम कुरान पाक को अलमारी में रखकर सजा देते हैं। ये बड़े ही अफसोस की बात है। प्यारे आका को हम नाराज कर रहे हैं। इसके बावजूद हमारे प्यारे आका हमसे क इतनी मुहबबत करते हैं। तो ये पढ़कर हमारे और आपके प्यारे आका सर्वरे काइनात हजरत मुहम्मद मुस्तफा सलल्लाहु ताला अलेही वसल्लम रोने लगते हैं। आँखों से आंसू आए, आपकी आँखों में आंसू आ जा रहे थे, फिर आपने अल्लाह ताला की बारगाह में रोते हुए हाथ उठाए और रोते हुए अल्फाजों में अल्लाह ताला से अर्ज करने लगे। ए अल्लाह मेरी उम्मत ए अल्लाह मेरी उम्मत ए अल्लाह मेरी उम्मत यानि प्यारे इसलामी भाईयों हजरत इबराहीम अलाहिससलाम ने भी यह बात कह दी थी। कि जो गुनहगार बंदे हैं, ए अल्लाह, वह तेरी रहमत के हैं, यानि वह तेरी रहमत के हवाले हैं, जो नेक बंदे हैं, जो सालिह हैं, वह मेरे हो गए, और यहां तक के ईसा अलाहिससलाम ने ये बात कह दी, ए अल्लाह, ये तेरे बंदे हैं, तु जो चाहे कर, इन बातों को पढ़ने के बाद आपकी मुबारक आँखों में आशु आ गये थे और आप अपनी उम्मत के लिए गम में रोने लगे। आप अल्लाह की बारगाह में अर्ज करने लगे। मेरे मुसल्मान भाईयों तब ही अलाह ताला ने जिब्राईल अलैस से फर्माया ए जिब्राईल जाकर मेरे महबूब को मेरा सलाम कहना और उनसे पूछो कि वह क्या चाहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों यह वही परवर्दिगार है जो सारी काइनात का मालिक है जो हमारी रगों से भी ज्यादा करीब है जो दिलों की बात भी जानता है जो हम करने वाले हैं वह उस चीज़ को भी जानता है कहने का मतलब ये है कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है उससे कोई चीज़ छुपी नहीं है लेकिन बावजूद इसके अल्लाह ताला अपने महबूब से इर्शाद फर्मा रहा है प्यारे दोस्तों, हजरत जिब्राईल अलाहिससलाम ने ये सारी बातें हुजूर सल्लालाहु अलाहिवसलम की बारगाह में अर्ज कर दी उसके बाद फिर अल्लाह का इर्शाद हुआ, ए जिब्राईल जाकर मेरे महबूब को मेरा सलाम पेश करना और उनसे कहना कि उनको घबराने की जरूरत नहीं है, उनको इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है, उनको इतना नवाजा जाएगा कि वह राजी हो जाएंगे फिर हजरत जिब्रील अलाहिस्सलाम अल्लाह के महबूब की बारगाह में हाजिर होकर उनको अल्लाह का सलाम पेश करते हैं और फिर अल्लाह का पैगाम सुनाते हैं और ये बात भी कही कि अल्लाह आपको सलाम करता है और कहता है अगर उम्मत का गम आपको परेशान कर रहा है तो आपका रब आपको इतना नवाजेगा कि आप राजी हो जाएंगे प्यारे मुसल्मान भाईयो देखिए किस तरह अल्लाह ने अपने महबूब से महब्बत फरमाई कहने का मतलब ये है कि एक ही आयत के अंदर तीन मरतबा आपका इस्तिमाल किया गया कि आपका रब आपको इतना नवाजेगा कि आप राजी हो जाएंगे और प्यारे दोस्तों यकीनन हमारे प्यारे आका हजरत मुहम्मद मुस्तफा अस वक्त तक राजी नहीं होंगे जब तक उनका एक एक उम्मती इमान वाला जन्नत में ना चला जाए प्यारे दोस्तों जो इमान वाला हमारे प्यारे आका का उम्मती होगा अगर वह जहन्नुम में भी चला जाएगा तो हमारे प्यारे आका उसको जहन्नम से निकाल कर जन्नत में दाखिल करवाएंगे सारी उम्मती जन्नत में जरूर जाएंगे वह इमान वाला जिनके दिलों में प्यारे आका सलल्लाहु ताला अलेही वसल्लम की महबत होगी वह लोग जन्नत में चले जाएंगे हमारे प्यारे आका सलल्लाहु ताला अलेही वसल्लम कयामत के दिन हश्र के मैदान में सजदा रेज हो जाएंगे और आपके सजदा रेज होने के बाद अल्लाह तालाह फरमाएगा ए मेरे महबूब आप अपनी बात रखिए आपको राजी किया जाएगा फिर प्यारे आका सल्लाह तालाह अलेही वसल्लम रोते हुए आंसों से यह बात कहेंगे ए अल्लाह मेरी उम्मत ए अल्लाह मेरी उम्मत को माफ कर दे उसके बाद अल्लाह ताला एक-एक उम्मती को जन्नत में डाल देगा और फिर अल्लाह ताला इर्शाद फरमाएगा ए मेरे महबूब अपना सर सजदे से उठाइए आप अपसोस का मुकाम है, अफसोस की बात है जो बुग्ज रखते हैं आका से, जो नफरत करते हैं आका से और आका में आप ढूंडते हैं, जिन्हें अल्लाह ताला ने पाक कर दिया हर आप से, उनके अंदर आप ढूंडने की कोशिश करते हैं, दोस्तों, उन लोगों के लिए लोग उन्हें, तू और मैं कहकर पुकारते हैं, प्यारे दोस्तों, सभी लोग अल्लाह ताला को राजी करने में लगे हुए हैं, लेकिन हश्र के दिन अल्लाह ताला अपने महबूब को राजी करने में लगा रहेगा, सुभान अल्लाह, प्यारे दोस्तों, अगर आपको उ हमारे हिंदुस्तानी भाई बहन हैं, चाहे वह हिंदू हो या मुसल्मान, सब को इसलामी और सबक आमोज वाक्या सुना कर उनका इमान ताजा करना है, ताकि सब लोग उससे कुछ नसीहत हासिल कर सकें, और यह बात भी है कि दीने इसलाम की बातों को अवाम और मुसल्मानों तक पहुचाना सवाब का काम है, इसलिए इस वीडियो को एक लाइक करके, अपने करीबी दोस्तों तक शेयर करके सवाब का काम जरूर करें, दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, अगर आपको ये वीडियो जरा भी अच्छी लगी हो, तो आप हमें सपोर्ट करने के चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लीजिएगा, अला तबारक वताला से दुआ है कि हमारे जितने भी मुसल्मान भाई बहन इस वीडियो को देख रहे हैं, उन्हें सीधी रह पर चलने की तौफीक अता फर्मा और उन्हें हर तरक्की से माला माल कर दे, आमीन, सुम्मा आमी दोस्तो, आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर नई वीडियो में तब तक के लिए, अल्ला हाफिज